अब ये तो ज्यात्ती है सर पंचायत के फैसले के बाद मेरे बेटे सुमित ने उस लड़की से बात तक नहीं किये और सर तलाशी के नाम पे पूरा घर उथल पुथल करके देख लिया आप लोगों ने कुछ सवाल के जेवाब दे चुका हूं अब तक हमने सिर्फ कुछी सवाल किये जाती तब तक सवाल रुखने मैडम जब से पंचायत नहीं मैं वर्निंग दीक है तब से इन चकरों में बोकल पड़े ही नहीं है मैडम अब तो सुमित से मिलना जुलना भी बन कर दिया हमने बढ़ा हमको कैसे पता होगा कि शिखा कहा है वो हम सब पता कर लेंगे धीरज मयां बस इस बार हम तुम से अपनी तरह से पूछताच करेंगे इतना सब होने के बाद भी आपने बेटे को इतनी छूट दे रखी थी अरजुन जी शिखा सुधर गाई थी कसम खाई थी उसने कि सुमित को भुला देगी जाहर है जो जूट बोल रही थी तब ही तो आपके नाक के नीचे से भाग कर आपके नाक कटा दी उसने अनरे बड़ा कांट हो गया उसके बाद भी आपने शिका को फिर से फोनिसे माल करने के लिए दिया अरे बाप मोंग और जलात नहीं सहम सहम के मांगती जी तो दिल पिंछल जाता था उसने वादा किया था कि अपने कॉलेज की सहलियों के अलावा किसी से बात नहीं करें आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था बहुत बड़ी गलती हो गए आपसे जो होना था सो हो गया नाजपाल जी अब जब आपकी लड़की को लाया जाएगा उस से और इस पूरे मामले से हम निप्टेंगे अब यह आपके घर का मामला नहीं यह पूरी ब्रादरी का मामला मैं कितनी बार क्या चूका हूँ सर मैंने शिखा को कहीं नहीं छुपाया मैं बार-बार ये भी चूका कि शिखा के बारे में सुनकर मुझे बिविः उतना ही शौक हुआ है कि तेरे फोन रिकॉर्ड और शिखा के फादर राजपाल चोहन के फोन रिकॉर्ड लाजपाल जी के फोन से तज गॉल आया था शिखा के फादर तो तुझे फोन करेंगे बहुत ज्यादा क्या को हो शिखा आप रोना आ रहा है मुझे पती पतनी है अम लाइफ हो तुम मेरी क्या क्या सपने देखे थे मैंने हमारे बारे में ये सपने सच कैसे हो सकते हैं बस हमें एक हो जाए शिखा सारे सपने सच हो सकते हैं फिर से एक कैसे हो सकते हैं। फिर से भाग जाए। मैं तयार हूँ। लेकिन एक बात है। क्या बात है शिखा। सुमेथ हम इस बार ऐसी जगह भागेंगे। जहां हम तक कोई ना पहुच पाए। क्योंकि अगर इस बार हम पकड़ेगे। तो भाई और पापा हमारे टुक्डे टुक्डे कर देंगे। अमारे टुक्डे टुक्डे हो चुके है शिखा। पहले हम एक दो टुक्डो में बढ़ गए। सुमेथ शायद भाई आरे हैं। मैं तुम्हे बात में फोन करती हू। आलव यूू। हाँ पस एक बार बात हुई थी। आप चेक कर लिजे रिकॉर्ड्स। सर मैं आपको ये भी बता देता हू। अगर शिखा मेरे साथ दुबारा भागती ना तो आप लोग कभी नहीं ढून पाते। ये तरह एमोशनल ड्रामा है ना। यहां नहीं चलेगा। जब हम भागे थे। जिस दिन हमने शादी की थे। हमारा आगरा छोड़कर कहीं और जाने का प्लान था। पर शिखा को एकदम से अपने घरवालों की याद आई और वो इमोशनल हो गए। वीसियों से फोन करने की जित करने लगी और मैंने हां कर दिया। पर उस तिन वो फोन नहीं किया होता ना तुम सच में कहीं और से टेल हो गए ओते। मैं अज़ी रजश मैं तुम-दोनों की बात पर यकीन कर रहा हूं और तुम दोनों को जाने दे रहा हूँ अगर मुझे बाद में पता चला कि तुम दोनों ने जूट बोला था तो सौरी बोलने के लाइक नहीं बचा गए ओके सर, ठीक, जा सुनेता, इन दोनों पर नदर रखवा मुझे आप किसी पर भरोसा ने करना जी सर, साजिद नगर में लड़के अक्टिवेट कर दिये हैं जैसे कल रात को ये दोनों, मयंक और धीरज, घर पर ही थे किसी ने ने कहीं आते जाते भी नहीं देखा शोबापूर से शिखा को भी घर से निकलते भी किसी ने नहीं देखा था बट फिर भी लड़की गाइफ हुई है सर, सुमीट से हर तरह से पुछता चकी इस बर ये लगता है इस बंदे का कोई हाथ नहीं परसों शिखा और सुमीट की आपस में फोन पर बात हुई और आज सुबा लड़की घर से फिर गाइफ होगी सर लेकिन इन दोनों की पिछले एक महीं से कोई भी बात नहीं हुई है हमारे सामने जितनी चीज़े हैं हमें उतनी ही मालूम हो सकता है कुछ चीज़े हमें मालूम ही नहीं हो विशाल तो शिखा को अपना फोन देने से रहा और कभी बाहर भी जाती थी तो हम तीनों में से कोई ना कोई रहता था उसके साथ सर कल रात यानि तीन की रात और आग चार के सुबा तक राजपाल चोहन के फोन से कोई भी कॉल नहीं किया गया जब पहली बार शिखा और सुमीत भागे थे, हो सकता है उस वक्त सुमीत ने शिखा को को दूसरा फोन दिया। सर अगर ऐसा होता तो सुमीत के फोन पर उस नंबर से कोई तो कॉल हुआ होता। शायद सुमीत के पास कोई दूसरा फोन हो। सुमीत, तू ठीक वहना बिटा, सुमीत, तू ने सच में तो नहीं? काश मुआ, काश मैंने सच में उसे भगाया होता है उसकी फैमिली से दूर आप लोगों से दूर किसी कोने में सुखी रह रह होते हम लोग सोच सोच के पागल हुआ जा रहा हूँ, मेरी पतनी कहा गायब हो गई? पिश्ली बार तुम दोनों ने बहुत कोच छुपाया हम लोग से इस बार ऐसा कुछ भी मत करना है इतना खुदगर्स होना भी अच्छी बात नहीं है कि तो सिर्फ अपने बारे में सोच है जो कुछ भी किया ना तुने उसके वज़द से कितनी जिल्लत जहने पड़ी हमें उक्का पानी बंध होते होते रहे गया हमारा उक्का पानी बंध होने की पड़िये पापा यहां मेरी सासे बंध होने को इश्वर के सामने साधी किया मैने शिखा से मांग भरिये मंगल सुत्र पहना आया उसका कुछ नहीं पहले मुझे समाज के नियम समझ में नहीं आ रहा था अब मुझे सिका समझ में नहीं आ रही कहां चली गए यह हूँ समय पता लगाती हूँ सममित के पास दूसरा फोन है या नहीं हाँ और ये भी पता लगाओ कि अगर समीत शिखा को नहीं चुपा सकता है तो कहां समीत की एक बात खटक रही है क्या क्या था कि जब वो पहली बार भागे थे तब शिखा कि एमोशनल ड्रामे से उसे पिगलना नहीं चाहिए था उसे वो फोन कॉल नहीं करने देना चाहिए था जो उसने अपने परिवार वालों को किया शिखा ये तुम कैसी बात कर रही हो अगर अभी तुमने मम्ही पापा को फोन किया तो वो पैलो पे कुलाड़ी मारने जैसा नहीं गले पे कुलारी मारने जैसा होगा देखो तुम्हारे मम्ही बापा हंड्रट परसंड पॉलिस के पास चले गए होगे मेरा और मैं अगर तीनों का फोन इसवाख़ सर्वेलेंस पर है किसी ने भी कि तुमारे घर फोन करने के लिए फोन ओन किया ना तो हमारी लोकेशन उनके सामने होगी मैं तुम तीनों में से किसी का फोन इस्तवाल नी करूंगी पिसी यो से फोन करती हूँ पूर अभी क्यों सिखा अभी क्यों क्यों कि bunu है मां मी पापा इस उन्हों ने मुझे बड़ा किया है इस दुनिया मेला है इतना प्यार मैंने मैंना औरत इतना दोखाatar इतना तो बनता है कि उन्हें मेरे बताओ कि मेरी शादी हो चुकिए वो गलत ही थी मेरी उसे फोन करने देना बहुत बड़ी गलत ही थी तर वैसे सुमित गलत नहीं बोल रहा है वो एक फोन आया और इतना बड़ा बावाल खड़ा हो ना वो फोन आता और नहीं हम उने ट्रैक कर पाते हैं सर एक बात और खटक रही है दो तारिक के शाम को शिखा ने राजपाल जी के फोन से सुमित को फोन किया हो सकता है ये बात फैमिली को पता चल गई हूँ काफी गर्मा गर्मी हुई हो मार पीट हुई हूई और आक्सिडेंटली या जान बूच कर शिखा की मौत हो गई है ये ज़रूरी था बापा इस मसले को जड़ से खत्म करना बहुत ज़रूरी था इस खेल में मोहरे को ये थोड़ी पता था कि वो सिर्फ एक इस्तमाल करने की चीज़े है काम हो जाने पर बिना पलग जब काई उसे कुर्बान कर दिया जाएगा बुजर्गों ने ऐसे ही नहीं प्यार की तुलना जंग से की है कहते हैं ना प्यार और जंग में सब कुछ जायज है जंग तो छिड़ गई थी हमने शिखा को खोजने के लिए वार फुटिंग पर सर्च ओपरेशन नाच किया पर इस ऑपरेशन के दौरान हम सब को इस बात का अभास भी हो गया था कि जिसे हम खोज रहे हैं वो शायद अब इस दुनिया में नहीं है सुमित ने उस गलती के बारे में बात की थी उस PCO से किये गए फोन कॉल को एक बहुत बड़ी गलती करार दिया गया था क्या उसका शिखा के दूसरी वार गयागोने से कोई कनेक्शन था अईसे ऐसे कनेक्शन जो हम से पूरी तरह से चिपे हुए थी हम से नहीं बलके सबसे करीबी लोगों को भी इस बात का जरा सा एहसास तक नहीं था कि पर्दे के पीछे वाले पर्दे के पीछे और कितने पर्दे हैं सर गाउवालों ने हाईवे पर चक्का जाम करने का एलान कर दिया है हमने आस पास के सारे प्लेस्टेशन को इतला कर दिया पुलित वालों करो कुछ का नहीं हटे का चक्का जाम आप चाहते क्या है? आप चाहते हैं कि शिखा सही सलामत धर वापस आ जाए या दो जातियों को बिच में जगड़ा हो ये चाहते हैं आप अरे इसमी साफ पहली बार जब सुमित हमारी बेटे को किड्नाइप किया था तब यह आपने उसे गिरफतार के लिया होता तो आज ये नौब अधिन यहा अब जब तक मेरी बहन नहीं मिल जाती तब तक आप हमारी गर्मी देगा इसमी साफ सर हमारी मांगा जो ऑफिसर भी इस केस को देख रहा है उसे हटा कर किसी दूसरा आफिसर को लाए जाए जाए बिल्कुल वलिखलों कि मैं खुद इस केस के ओपर ध्यान रखूंगा और जल से जल डूंग लगी लेकिन आप लोगों से घुजारिशी के प्लीज कोई ऐसी हरकाद ना करें कि दो जातियों में तनाव बढ़े प्लीज मेरी बात सब्सक्राइब ऑनर किलिंग का एंगल बहुत स्ट्रॉंग मालूम पड़ता है और अगर तुम्हें लगता है कि यह एंगल सही नहीं है तो अपना लाइन अफ इन्वेस्टिकेशन चेंज करो और उस पर काम करना शुरू करो जातियों के बीछका दंगा काउंड़ां की तरह सरपर बंढ रहा है जानते हैं सर लेकिन परिवार वालों का कहना है कि लड़की अपने आप कहीं चलेगी चुप 차p बिना बैग और लगच लिए लेकिन अगर परिवार वालों ने लड़की को खोदी मार दिया तो सार फिर मामला टू प्लस टू नहीं रहता क्योंकि जो है ही नहीं उसे कैसे डून सकते हैं तो मैं जो भी करना है जल्दी करो जो भी हल्प चाहिए मेरी और से हाँ है और वो लड़के का परिवार साजीत नगर उन्हें फुल प्रोडक्शन प्रोड़क्शन प्रोड़करो मामला कभी भी हाथ से निकल सकता है सुन रोकेट चुप चाब फायर होना चाहिए कोई शोर नहीं कोई आवाज नहीं साइलेंसर लगा के घुसना पड़ेगा किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि तू खबरी है फिर भी लोगों के बीट से पता लगाना है कि क्या घर के अंदर को चुआता और कोई टूटे ने टूटे लेकिन शिखा की माँ जरू तूट सकती है इमोचनल हो सकती है मैं उनसे बात करती हूँ साब और उनकी वह पड़ोसन आशिश की पतनी क्या ना मसका फूजा उससे भी बात करो जब घर का मर्द बाहर हो तो घर के अंदर की बात टूटो लो मेशा तुम मेर साथ अंदर हो और काजल एकदम होश्यारी से किसी को पता ना चले समझी कुछ पता चला चिका के बारे में अभी नहीं आप से कुछ बात करनी है घर में सबसे छोटी थी ना उसके पापा ने उसे बहुत लाड से रखा था समझ सकती हो उनका गुसा भी समझ सकती हो किसी दूसरी जात के लड़के के साथ भाग जाना हो किसी को भी गुसा आएगा सच कहें तो अब भी चूट ही लगता है सब कुछ हमारी बेटी ऐसे कैसे ऐसे कैसे कर सकती है इतनी बड़ी गल्ती संभाल लिए अपने आपको गल्ती तो उसने की है और बहुत बड़ी गल्ती की है वैसे तो दिल से उसने अपनी गल्ती मान ली थी कसम खाकर उसने सारे नाते तोड़ दिये थे सुमित के साथ जब हम यहां पिछली बार आए थे तो उसने हम से कहा था कि उसने सुमित के साथ सारे रिष्टे नाते तोड़ दिये पर पता नहीं ये सब कैसे हुआ उम्र ही कुछ ऐसी होती है दिल में कुछ और होता है और जुबाँ पर कुछ और मुझे क्यों ऐसा लग रहा है कि आपको कुछ पता चल गाया है नहीं ऐसा कुछ नहीं है हम तो बस अनुमान लगा रहे हैं कि कि शिखा ने जो वादा किया था कि उसने सुमित को भुला दिया है उस पर शायद आप लोगं को यकीन नहीं था वैसे यकीन ना होना बिल्कुल जायज है दूद का जला चाच भी फूब फूब कर भीता है एक बात पूछूं जानकी जी साफ साफ जवाब देंगी क्या? उस शाम यानि दो अक्टूबर की शाम को जब शिखा ने आपके पती राजपाल जी के फून से सुमित को फून किया था तो क्या इस बात का पता राजपाल जी और आपके बेटे विशाल को लग गया था? क्या ये सच है कि ये सब कुछ इस घर की चार दीवारी में हुआ? ये आप क्या कह रहे हो? कहने रही हैं, पूछ रही हैं क्या आपके बेटे विशाल और आपके पती ने गुस्से में आकर शिखा का कतल कर दिया? और फिर हमारे सामने ये जूटी कहानी बुनी कि शिखा सुबे से गायब है, वो घर से भाग गई है वगरा वगरा जूट तो वो है जो आप पूछ रहे है आप मा हैं उसकी, आपने जन दिया है उसको मेरे पती पिता है उसकी, विशाल भाई है उसका अगर आपको लगता है कि जूट बोलकर आप अपने पती और बेटे को बचा लेंगी तो आप बहुत बड़ी बेवकूफी कर रहे हैं क्योंकि सच तो हम ढून लेंगे मेरी बेटी को तो आप ढून नहीं पाए और इसलिए ये ये आखसान तरीका निकालने पर तुले हो है हमनी लोगों को हमारी बेटी के हत्यारे बता रहे हो ऐसा पहली बार नहीं हुआ ना कि किसी परिवार ने अपनी इज़द बचाने के लिए अपनी बेटी कुर्बान कर दी तो ये भी कोई पहली बार नहीं है कि पुलिस वालों ने किसी मासुम पर जूठा इल्जाम लगाया नहीं हमने तो रात को कोई आवाजी नहीं सुनी देखिए आपके पती आशीश चौहान परिवार के काफी करीब है अब ये नामुम्किन तो नहीं कि वो शिखा के कतल में चौहान परिवार का साथ ना दे या फिर उसकी लाश दफ्राने में कैसी बाते करी हैं अगर आप लोगों को लगता है कि जाजपात के नाम पर आप किसी का कतल करके निकल सकते हैं कोई जलादों का परिवार नहीं है जो से माट डालेगा और मेरे पती इस चीज में उनका साथ देंगे कभी नहीं सर्दिल्ली आगरा मेरत और लखनों के सभी थानों में शिखा के फोटोग्राज भेज दिये गए खबरी नेटवर्ग भी एक्टिवेट कर दिया गया सर्दिल्ली आप कर दिखना जाने की कोई निशानी नहीं मिली है शिखा की माट इतनी एमोशनल है उतनी ड्रामे बाज भी तूटने के बजाए हम पर ही चड़ बैटी तो फिर प्लैनिंग क्या रही होगी क्या शिखा वाकी घर से भाग गई अगर ऐसा है तो अकेली लड़की कहां चुपी होगी या चुपाया गया होगा सर ये बात बड़ी अजीब है क्योंकि इप सुमित और उसके दोनों दोस्त 24 गंटे हमारे राडार में और उनके फोन्स भी और वहाँ से कोई भी suspicious movement ट्रैक नी हुई सब मुझे अब भी लगता है कि दूसरा फोन होने की पूरी possibility है कोई लड़की अकेली कहीं छुपी हो और उसके पास फोन ना हो ये कैसे हो सकता है लेकिन सुमित का दूसरा फोन भी तर ट्रेस नी हुआ है वो सकता है किसे और के नाम पे हो फोन और उन नंबर से ये अपने regular numbers पे call ही न करते हो सेफ खेलते हो मतलब काफी लंबी planning की गई थे फरजी नाम फरजी सिन लेकिन फिर वो पहले वाला ड्रामा क्या था लड़का लड़की घर से भागते हैं शादी करते हैं और लड़की वापस आ जाती और लड़की फिर से भागती है लेकिन इस बार लड़का घर पे बैठा है भोला बनके मैं लगता हमारे ये सारे एंगल निशाने से बहुत दूर है आपका मतलब कोई नया एंगल सर एबसलोटली कोई ऐसा एंगल जो हमारी और बाकी सबकी सोच से भी परे है सर तो पिर हमें सब छोड़के ये दो सेकेंड फोन्स पर फोकस करना चाहे सर शिखा के गाउं शोभापुर और सुमित के गाउं साजिद नगर इन दोनों के आबादी लगभग मिलाकर इस रेंज में सेलफोन कितने होगी चार साड़े चार हजार इन में से हमें दो ऐसे नंबर्स जूणने हैं जो शायद सुमित और शिखा के आल्टरनेट नंबर्स हो सकते हैं इस सेकेंड फोन के एंगल को अच्छी तरह से खंगाल दे क्योंकि हमारे रेगुलर एंगल डेड एंड में मिलने वो सकते हैं सेकेंड फोन की तलाश सही एंगल पर रोशनी डाले पुलीस है ना आप शना बखती है तो बखे लेकिन जान की तो तुम हमसे ऐसे सवाल कैसे पूछ सकती हो मा आपको वाकर ही ऐसा लगता है कि मैं और पापा मिलकर चिखा को जान से मारेंगे उसे गायब करवाएंगे हद है मा हद तो यह है पिता कि हमारे घर की जबान बेटी गायब है तुम लोग ना वो पुलीस ना और कोई उसे डूड़ पाया है है सके से किसी को कुछ भी नहीं पता कि मेरी बेटी कहा है किस हाल में है शोबापूर की कवरेज में लगबख 2000 फोन एक्टिव थे 3 अक्टूबर की राच से लेकर 4 अक्टूबर की सुबा तक और सर साजित नगर में करीब 1500 अक्टिव थे और सर शोबापूर की कवरेज में दो नंबर ऐसे हैं जो इस वक्स्विच्ट ओफ है एक नमबर है 44567897 क्या नमबर है 44567897 और इस नमबर से 3 अक्टुबर की रात को साड़े ग्यारा बजे एक दूसरे नमबर पर फोन हुआ जो कि शोभापुर एरिया में था वो नमबर है 44567898 898 ये दोनो नमबर आलमोस सेम सिर्फ लास्ट डिजिटर लग 897 और ये है 898 तो हो सकता है ये दोनो नमबर किसी एकी फैमिली के हो सर ये दोनो नमबर 7 अक्टुबर को एक साथ सुच्ट आफ में और ये दोनो नमबर किसके नम पर रेजिस्टर्ड है हमारी सस्पेक्ट लिस्ट में कोई नो सर, यह दोनो नमबर एक है आदमी के नाम पर रेजिस्टर्ड है, कोई विश्वास गुपता है विश्वास गुपता? तो हो सकता है विश्वास गुपता ने अपने इस नमबर से 3 अक्तूबर की रात को साड़े गयारा मजे अपने किसी फैमिली मेंबर को इस नमबर पे फोन किया हो, जो उस वक्त शोभापूर के कवरेजरिया में था लेकिन सर्शोभापूर में कोई विश्वास गुपता है ही नहीं तो फिर ये दोनों नमबर कहां के रिजिस्टर है सर, लखनव सर, ये दोनों नमबर्स 44567897 और 44567898 प्रीपेड नमबर्स हैं जो की लखनव से खरीदे गए तीन महीने पहले याने जुलाई 2016 में जुलाई 2016 मतलब जब शिखा और सुमीत की प्रेम कहानी शुरू होई थी तब रइड सर मतलब इस मासूम सी प्रेम कहानी की शुरूआत में ट्विस्ट आ जुगा थी बड़े दूर अंदेशी था ये हीरो हेरोईन पर इतनी एडवांस प्रैनि किसके लिए सर्व घर से भाग के शादी करने के लिए पहले घर से भाग गए शादी की सिरंडर की और कहानी के दूसरे हिस्से में फिर से भाग गए सर्व बड़ी पेचीदा कहानी लिखी गई है लेकिन ये कहानी लिखी किसने इस विश्वास गुपता ने या फिर किसे विश्वास गाती ने जी कहिए विश्वास को पता जी घर पे है आप लोग को? पुलिस, थाना शोभापूर जिला अगरा हमें विश्वास जी से मिलना है वो थो मेरे पती थे वगर उनका देहान थो चुगा है यही है आपके पती? जी हाँ, और बात क्या है? कब हो उनका देहान? चार मेना पहले है अच्छा यह जो दो नंबर है ट्रिपल फॉर फाइसिक सेवन एट नाइन सेवन और ट्रिपल फॉर फाइसिक सेवन एट नाइन एट यह उनी के नंबर थे? जी नहीं, यह उनके नंबर नहीं थे गड़ बड़ा सुजी सुमीत और शिखा ने ऐसे बंदे के नाम पे दो फर्जी सिमकाड हासिल किये कि चार मेने पहले गुज़र चुका था जबकि इनके पास फोन तीन मेने पहले से वही तो सर पोई बहुत बड़ा जोल नदर आ रहा है और इस सुर्गवासी विश्वास गुपता की पतिनी का कहना है कि उसके पति का शुबा पूसे दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं था और इस शिखा चोहान और सुमीत राठी का नाम तक निसुना उसमें सर, दोनों फोन साथ अक्टूबर को स्विच आफ हुए थी तीन की रात और चार की सुबा के बीच शिखा गायब होती और फिर तीन दिन बाद, यानि साथ अक्टूबर को दोनों के फोन स्विच आफ हो जाती क्यों? क्या उन्हें पता चल गया है कि सार्च अप्रेशन पूरे जोरों शोरों पर लाँच हुए या फिर फोन स्विच आफ होने के साथ साथ तो इस किस्सा भी आफ हो गया इसी कहानी का इंटरवेल हो गया सर, दोनों फोन्स शमीम बाग में स्विच आफ हुए थी यहां से करीब न 12 किलो मीटर दूर शमीम बाग में शिखा के लिए फुल फोर्स साच अप्रेशन लाँच करो और मोबाइल कंपनी से इन दोनों फोन की डिटेल निकलो और इस इंस्ट्रूमेंट का IMA भी पता करो जिसमें यह दोनों नमबर इस्तेमाल हो रहे हैं यह सिर्फ इंटरकास्ट लाव अफेर का मामला नहीं है यह मामला कुछ बहुत ही सीरिस मामला है सर मैं ट्वालेट जाता हूँ तब भी आपके लोग मुझ पर नजर रखते ऐसा लगता है वो मेरी प्रोटेक्शन के लिए नहीं मुझ पर जासूसी करने के लिए रखे गए और इस सब के बाद भी सवाल वहीं पर खाड़ा है कि शिखा कहा है सुमित कुछ वक्त के लिए हमें लगा था कि तुम इस कहानी की हिरो हो और शिखा हिरो है पर आप साफ है ऐसा बिल्कुल नहीं है क्या मतलब सर मुझे इस पीसियो वाले कॉल का मतल समझाओ जिस पीसियो से फोन करके तुम दोनों ने अपने आपको जान बुचके पकड़वाया था हमने नहीं पकड़वाया सर मैं शिखा को मना करता रहा मत करो कॉल मत करो कॉल पर वो जित पे अडी रही और अंत में वही गए गए जिसका मुझे डर था कहानी वह किसे कहानी यह अनाप्शणा बोले जा रहे हो मिपके हम्ने बाप बैटे ने मिलकर खुथ कर हमारी शीखा को गाइब कर वा दिये कबापा सिधी बात करते हैं यह लोग तो यह सोचते हैं कि हमने हमारी शिखा को जान से मार देओ जहीं सोचते हैं, बोलो, शिखा को मार डाना या गायब कर दिया, या फिर गायब करवा के मरवा दिया, किसी किराए के हत्यारी के जरीए बस बहुत हो क्या, अब हम सीधे एसमी साहब से बात करेंगे, और ज़रूर पड़ी तो हमारे समाज की बड़ों से बात करेंगे, विरादरी के महा सबाव अलवाएगे आपको जो करना वो कीजिए, पर एक बात हम दावे के साथ कह रहे है, आपके शिखा और सुमीत का लव अफेर एक बहुत बड़ा शड़ी अंतर है सर, बाइस साल की मासूम से शिखा क्या शड़ी अंतर ने चाहेगी? पहले लव अफेर होता है, फिर भाग के शादी, और फिर एक फोन कॉल आता है, जिससे वो लोग पकड़े जाते हैं और फिर शिखा ये कहती है, कि वो सुमीत से कोई वास्ता नहीं रखेगी, पर रखती है दोनों के बीच में फोन पर बाते होती हैं, और फिर शिखा गायब हो जाती है और फिर आप हम पर शिखे करते हैं, कि हमने हमारे शिखा को गायब करवादी है, कि जान से मार conservative說, आपके पास ऐसा कूई सबुत है, जो ये सब साबित करता है हमारे आद कुछ लगा तो जरूर है जिसे हम बहुत जल्द वो साबित करेंगे जो अकिकत में हुआ था मैडम पूरे शमीम बाग की एक गली में घुमाई तस्वीर और इसे किसी ने नहीं देखा यही कहोगे न तुम सारे लॉज खंगा ले तीनी तो लॉज है मैडम और मैडम एक अकेली सुंदर जवान लड़की लॉज में तो नहीं रहेगी कम से कम शमीम बाग में तो नहीं तो ये अकेली सुंदर जवान लड़की कहां रहेगी ये पता करो रॉकेट हमें शिखा चाहिए सर लखनों से कोई भी लीड नहीं मिली, शिखा को मा किसी नहीं नहीं देखा सुजीत अगर ऐसा है तो हम घूम फिर के फिर उसी एंगल पे आगए कि अंदर की बात है, घरे लू मांबा शिखा की लाश घर के अंदर ही कहीं दाफन है सर एस्पी साब से तलाशी के ओडर से लेता है, अब पुरे घर को खोड़ डाल लेकिन सर ये चोहान फैमिली, इन्हें का शिखा को मारना ही था तो इतना कॉंप्लिकेटिट रास्ता क्यों अपना है, मतलब एक मरेवे विश्वास गुप्ता के नाम पे दो दो सिम कार्ज लिए, उन्हें चार अक्टूबर से साथ अक्टूबर तर अक्टिव रखा इतना बड़ा रिस्क ए फैमिली क्यों उठाएगी कहीं है ये दोनों नमबर किराय के हत्यारों को तो ने, जो कतल की रात शुबापूर में मौजूद थे, या फिर चोहान कोठी में मौजूद थे, पहले शिखा का कतल किया गए, और उसके बाद इन दो पेशेवर हत्यारों ने शिखा की लाश को कहीं और ट्रास्पोर्ट कर प्राजबाल जी, मुशाल, कुछ पता चला? क्या बताओं आशीच मैटा, निकम में है पुलीस, हमें पेशा कर रही है, क्यारी हमने मिलकर हमारे शिका को गायप करवाया थे, बरवाद या शिका को कभी-कभी हम सूचते हैं कि गनती हमारी हूए, हम कैसे पहचान नहीं पाएं, कि हमारी नजर के सामने हमारे शीखा पर जादू टोना किया कि, तो मैं पता ही नहीं चलती है क्या कमी रहेगी जानके, प्यार में, संसकार में, क्यो ऐसे मन्हूस दिन देखने पड़ रहे हैं हमें इसका मोवाइल फोन का शॉप है, वही का एड्रेस है यह दो नमबर्स जो हैं, सर यह दोनों आशिष दिक्षित की मोवाइल फोन की शॉप से ही इशू हुए थे, एड्रेस भी उसी शॉप को है जहान परिवार का पड़ाउसी आशिष दिक्षित आशिष दिक्षित? क्या गेम खेला है? सर यह खिलाडी कम बुकी जादा लग रहा था एक मुरत आदमी के नाम पर दो-दो सिंकार इस्तिमाल कर रहा था आखिर इसका प्लैन क्या था? इसकी चोहान परिवार से कोई हिस्ट्री थी क्या? कोई सीक्रिट दुश्मनी पाल रहा था कुछ सालों से शिखा से कोई दुश्मनी? आखिर यह सब क्यों किया गया था? गुम्राख करने के लिए पर सिर्फ हमें नहीं इस कहां के सभी स्टेक होल्डर्स को गुम्राख करने था शिखा और सुमीत जब पहली बार घर से भागे थे तो आगरा से शिखा ने जब फोन कॉल किया था वो फोन कॉल इस डावर्जिन टैक्टिक का पहला पैंतरा था और यह खेल बहुत पहले शुरू हो चुका था दरसली यह क्लासिक केस था यहां जर्म का शिकारी शिकार पर निकलता है और इसका शिकारी फुद भी शिकार बन जाता है सुना जब गेम तो खेल ला है अब इसकी कमेंटरी भी तो खोजी सुनाएगा जल्दी बोल माजरा क्या है इन दोनों फोन का राज क्या है बोल सर्वो दूसरा फोन ट्रिपल फोर फाइफ सिक्स सेवन नेट नाइट मैंने शिका को दिया था और यह विश्वास गुपता कहां से आ गया सचमुच उसे हार्ट अटैक हुआ था या पिर तुमारे हाथों अटैक हुआ था उस पर आई देख और ए शिखा दो हां मैं अपने ले चाय बनाने चारीं तू पिएगी आपके हाथ के चाय को न कोई पागली ना कहेगा वैसे आपके हाथ के पकोडे को भी कोई मना नहीं करेगा वाते बनाना तो कोई तुछ से सीखे चल हाथ बटा हाँ आजा तू खेल ठीक है हमारा घर शिखा के लिए दूसरा घर जैसा था सर हम सब की आपस में बहुत बंती थी तो शिखा के जिंदेगे क्यों बिगाड़ी चौहान परिवार में आग क्यों लगाई सर आग तो इसके और शिखा के बीच में लगी होगी क्यों ठीक क्या रही हो ना मैं लेकिन शुरुआत मैंने नहीं के थी पहल उसी नहीं की थी जब पूजा अपने माय के जाती थी तब शिखा हमारे घर पर आती पूजा की गैर हाजरी में वो कुछ जादा ही आने लगी थी हमारे घर और फिर उसने पहला कदम बढ़ाया कि शादी हाँ ब्या मैरेज बोलो कब करें शिखाव क्यों तुम मुझसे प्यार नहीं करते हैं ऐसी ऐसी बात नहीं है मैं प्यार करता हूं तुम से पूजा हमारे रास्ते का खाटा है है ना नहीं वो मेरी हकीकत है और मैं एक सपना जो सोकर उटते ही भूल जाओ तुम अच्छी तरह से जानते हूं कि ऐसा नहीं है मैं तुम दोनों के बीच बट गया हूं अशिश मैं बहुत ही लाड़ों से बड़ी होई हूं मैं अपनी कोई भी चीज किसी से नहीं बाटती तो बोलो तुझे से कब बात करोगे मेरे ग्राजूशन से पहले उससे डिवास ले देना ठीक है कॉलेज जाते वक्त तुमने मुझे स्माइल क्यों नहीं दी शिखाब तुमने आख मारी थी मुझे और तुमारे घरवाले भी आ थी तुम्हें क्या लगता है कि मुझे कुछ समझ भी नहीं आ रहा है कि क्या हो रहा है क्या हो रहा है मतलब पल्ला जाड़ा जा रहा है पिछले हफते पुझा चार दिन के लिए माई की गई थी वो चार दिन तुम अपने दुका में उथे शिखा तुम समझने के कोशिश को नहीं करते हैं जब मेरे साथ सेक्स एंजॉय करते हैं तब तुमने मुझे समझने की होगा मिस्स शिखा आशीश दिक्षित शिखा तुमसे कितनी बार कह चुका हो कि यह मुम्के नहीं है सब मुम्कीन है अशिश मैं भी घर जाकर पुझा को सब कुछ बता देती हूं वो सारे ओटोग्राफ दिखा देती हूं जो तुमने मुझे दिये हमारे प्यार के डीटे बहुत प्यार और मिरा यकीन मानों मैं पूझा से भी अच्छी वीवी बनके दिखाऊंगी मैं पूझा के साथ कभी नाखुश नहीं था सर बहुत प्यार करता हूं से निशा मेरी बच्ची जहान है मेरी वो मेरे और शिखा के बीट में जो जिस्मानी संब्ध बने वो एक कमजोर पलों में बने कमजोर रिष्टा था सर वो और जब उसने मुझे ब्लैक मेल करना शुरू किया तो मेरे अंदर जितनी भी चाहत थी उ मैं उसके शकल भी देखना नहीं चाहता था आगे बोल आगे बोल इस वक्त हमारे बरदाश्ट की बैटरी सुपर लो है अब आप इसे लव स्टोरी का है या ब्लैक मिल स्टोरी लेकिन एक स्टोरी तो है नेरी और शिखा की तो इस सब के बीच में सुमीत कहां से है ना चाह हो जो डिवास लेकर मेरा हाथ नी मांग रहे पापा से और चुकि तुम ऐसा नहीं कर रहे हो तो कोई एरा गेरा नथू कह रहा मुझे प्रपोस करने में तुला है कुछ सुमित नाम का है सौमा के गाउं से अपने दोस्कों आगे कर रहा है मुसे फ्रेंशिप करने के लिए सुमित के साथ अफेर करना होगा ताकि तुम्हारे रास्ते का काईटा क्लियर हो जाए नहीं शिखा ताकि हम दोनों का रास्ता साफ होते मेरा उस गोचो के साथ अफेर होना कौन सा नया रास्ता बनाएगा तुम्हें सिर्फ उसके साथ अफेर ही नहीं करना है बलकि भाग कर शादी भी करना है आशिश भद्दे पना की हद होती है शिखा सुमित राठी है अलग जाती का है जब तुम दोनों को अलग करने की कोशिच करने के पूरी ताकत से और तुम अलग हो जाओगी, आस समधरी उने मेरी? भर क्या होगा? पर तुम दुबारा भागोगी, लेकिन इस बार अकेले अकेली तुम भी साथ चलो ना चलूगा शिखा लेकिन इस बार सिर्फ तो क्योंकि पुलिस पंचायत समाज सब लोग सिर्फ और सिर्फ सुमित राठी के खून के प्यासे होंगे और उसे घंटा कुछ नहीं पता होगा क्या हो रहा है वो भी खुब बॉखलाएगा चिलाएग और उस जंग की आग में लोग तुभी भूल जाएगे उसे दो तिन के बाद मैं गयाग हो जाओगा तुम्हारे पास आजाओगा तुम्हारे माबाप पूजा समाज सब को छोड़के हम दोनों कहीं दूर चलेंगे बहुत दूर अगर तुम सीधे सीधे पूजा को डिवास डेते हैं सर उठाकर मेरा हाथ पापा से मांगते हो तो तुम्हें नहीं लगता हूँ ज़दा आसान और सही रहेगा। मैं देरिया ना तुम्हें ग्रैजिवेशन तक का टाइम तुम्हें क्या लगता है? वो लोग इतनी आसानी से मान जाएँगे? काटकर फेक देंगे हम तूनों को। मैं ही करेंगे, मैं उनकी लागली हूँ। कि मैं राइडली मुझे पता है, और कितना विश्वास करते है उडरी जानता हूँ, एक फोन तक तक तो तुमको दीया निया आज तक, और मुझे देखो, सेल्फोन के दुगान जलाता हूँ, तुम उसे शादी करना चाहती था मैं भी तुम से शादी करना चाहती है दुखो ये मेरा सोचा हुआ सबसे सही प्लान है एकदम अवल और इसके लिए तुम्हें ग्रेजुशन तक वेट भी नहीं करना पड़ेगा सब ठीक हो जाएगा I'm sorry, तुम्हारे साथ तकड़ के बात करने के लिए सुमित आसान शिकार था तुरंथ शिखा के नाटक पर लट्टू हो गया शिखा मुझ से शादी करोगी? मैंने पहले से शिखा से प्लियर कर रखा था कि वो सिर्फ अपने पापा के फोन का इस्तिमाल करेगी सुमित से बात करने के लिए ताकि आप पुलिस वाले जब राजपाल चौहान के फोन रेकॉर्ड से इकलवाते तब आपको सीधे सीधे सुमित का नंबर मिलता और यह जूटा लगफियर दुनिया के सामने आ जाता तुम तीनों में से किसी का फोन इस्तिमाल नी करेंगे पीसी ओ से फोन करती है शिखा ने आगरा कि पीसी ओ से जो फोन किया था उसका भी एक क्लियर मकसद था उसके घरवालों और आप पुलिस वालों को उनके ठिकाने तक पहुंचाना और उन्हें पख़वाना कमाल सब कुछ प्लान के हिसाब से चल रहा है पता है सुमित आके धमकी देने लगा पापा और भीया को पता है सब देखा मैंने यह तो होना ही था अब आप असली प्रेमी कभी आँसे भागेंगे बहुत जल्द लेकिन तुम्हें काम करना होगा सुमित को एक फोन करना होगा अब फिर से फोन क्यों? सेम पैटर्ण देखो पिछली बार तुहारे पापा के कॉल रिकॉर्ड से सुमित का नमबर मिला था इस बार सुमित फंसेगा क्योंकि उसके फोन रिकॉर्ड से तुम्हारे पापा का नमबर मिलेगा और उसके बाद होगी उसकी कुटाई और उसके एक दो दिन बाद मैं तुम्हारे पास आजाओंगा पर मैं उससे बात क्या करूँगी? यही कि उसे मिस करती हो उसकी पत्नी हो मुझे यहां से ले चलो मुझे बचा लो यह सब कुछ और उसके बाद वो इमोशन हो जाएगा फिर एक कॉल तुम्हारे भागने के बाद उसकी कबर खोदेगा मुझे लगता था कि तुम्हारा प्लान एकदम बख्वास है लेकिन सब कुछ पॉफेक्ट चल रहा है प्लान के हिसाब से चल रहा है आगे भी सब कुछ ऐसे ही चलता रहेगा बस एक गलती मत करने अपने पापा के नमबर से मुझे कॉल मत करने जो नमर मैंने तुम्हें दिया ना उससे कॉल करना ठीक है ठीक है आशिश शिखा को कहां चुपा रखा उस रात सर में पुजा से कहकर निकला था कि मेरे एक दोस्त का एक्सिडेंट हो गया है और वो हॉस्पिटल में है फिर मैंने गाउं से बाहर आकर अपने दूसरे नमबर से शिखा के नमबर पर फोन किया और उससे बाहर आने के लिए कहा यहाँ यह भी कोई रहने की जगा है आशिश तुम्हें तो कहा था कि आगरा में किसी फ्रेंड के घर रुकेंगे अरसल क्या हुआ कि मेरा फ्रेंड है उसकी आणटी का एक्सिदेंट हो गया तो उसे रोजाबाद जाना पड़ गया इसलिए हम वहाँ ही रुक पाएंगे लेकिन हम यहाँ भी तो नहीं रह सकते न आशिश देखो ना कितनी अजीब सी जगा है कितनी डरावनी जगाई है शिखा इतनी भी डरावनी नहीं है तुम आराम से यहां के लिए रह लोगी अकेली? देखो आशिश मज़ाग में भी ऐसी बाते मत करो वैसे ही मूड ओफ है अब तक हमने जैसा प्लान किया था सब कुछ ठीक वैसा ही जा रहा है न हाँ लेकिन मैं अकेली वाकेली ने रहने वाली हूँ कह देती हूँ तो कुशी कहा एक बात थी जो मैं मेरे दिमाग से निकल गई थी तेखो अगर पहले तुम गायब होगी उसके तुरंद बाद मैं गायब हो जाऊँगा तब तो पुलिस दो और दो चार करी लेगी लेकिन अशीश तुमने तो कहा था कि बवाल मचेगा दोनों गाओं में लोग हमें भूल जाएंगे अच्छी तरह से याद करो मैंने क्या कहा मैंने कहा था पहले तुम अकेली गायब होगी उसके एक दो दिन के बाद मैं गायब हो जाऊँगा और तुमारे पास आजाऊँगा क्योंकि आशीश हम आगरा में किसी धंगे घर में रहने वाले थे यहां तो तुम भी अकेले रात नहीं गुजार सकते देखो ना कितनी अजीब सी जगह है तुम इधर देखो शिखा मेरी आखों में देखो तुमारे सारा डरगाया हो जाएगा अब मैं जाता हूँ और कल सुभी खाना लिख रहा हूँगा नहीं आशीश प्लीज ना अशीश कहीं और लेकिन यहां नहीं अशीश कहीं और इंद्जाम नहीं हो पायेगा मेरा यकीन करो सब कुछ चीक हो जाएगा अशीश प्लीज जिंदीगी में कभी नहीं मुझे एसे अकेले मत छोल ला कभी नहीं जाओंगा बाबू कभी नहीं लेकिन रात इतनी भी बुरी नहीं कटी होगी बुरी रात बर जंगली जान फिरो के आवाजे आ रही थी वहें मुगा तुम्हारा यहां कोई जानवर नहीं है अब चलो खाना खाते है मैंने पूरे तीन दिन के लिए शिखा को वहार रहने के लिए मना लिए उसके लिए खाना वाना ले गया उसे भरोसद दिलाए कि सब कुछ प्लान के हिसाब से जा रहा है लेकिन सर्फ प्लान पुरा गड़ बढ़ा गया और यहां बावाल हद से जादा बढ़ गया तो चार पांट छे एक्टूबर तक तुम उसे खाना देने गए जी और साथ के बाद तुम यह जान गए कि यह बहुर नहीं चलेगा जी तुम दिन में एक गंड़े के लिए दो बार आते हो आशिश में पागल हो रही है मैं यह और नहीं रह सकती आशिश शिखा कौन करा कि तुम्हें आ रहना है मैंने तुम्हारी इंद्जाम कर दिया सब कुछ सेटल हो जाएगा भूतिया जगह है सर वहाँ कोई आता जाता नहीं शिखा के मर्डर का प्लान तुम बहुत पहले बना चुके थे बहुत पहले इसलिए तुम्हें शिखा को सुमिष से प्यार के नाटक का और शादी करने का प्लान समझा जी नहीं जी नहीं के बच्चे बोड़ देते अपनी बीवी को अपनी बच्ची को अपने मुबाइल के काम को और शिखा के साथ घर बसा लेते तुम्हें शिखा को मानने का प्लान बहुत बारीकी से बनाया बहुत शातिर दिमाग से ऐसा प्लान बनाया ताकि शीखा के कातल का सारा इल्जाम सुमित के उपरा है बस सुर्गे विश्वास गुपता की आत्मा ने दोजे पकड़वा दिया उसके नाम पर लिये गए दोनों फोन ऐसे बजे कि तरी लाइफ की बजगई इस अच है विशार तुम्हारे भरोसे मनपडों से आशीज़गे अच्छाट पश्दीक्षिक नहीं तुम्हारी बहन शिखा का कतल किया उसी ने हमें बताया कि उसने लाश कहा दफनाई थी मुझे लगा था मैंने सही पासा फेका था पर मुझे नहीं पता चला कि मैं खुद एक पासा था इस्तेमाल किया गया और फेक दिया गया कुछ लोग प्यार के नाम पर एक दूसरे का इस्तमाल करते हैं शोशन करते हैं लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि प्यार एक खुबसूरत अहसास है और ऐसी हे कनोखी तरज पर प्यार का खुबसूरत ऐसास दिलाने आ रही है बिट्टू और मुन्नी की एक नई प्रेम कहानी देखिए धारावाहिक जाट की जुगनी 3 एपरिल से 100 मार से शुक्रुबार रात साड़े 8 बजे सिर्फ सोनी टीवी पर